इस एपिसोड से हम Akkarmashi का पाठन शुरू करेंगे। इससे पहले के एपिसोड्स में हम उसकी लेखकीय भूमिका और अनुवादक की ओर से कहे गए शब्दों को पढ़ चुके हैं, जिसमें Sharan Kumar Limbale जी की कोशिश थी कि वे अपने पाठकों को एजुकेट कर सकें Akkarmashi को लेकर, क्योंकि इसमें बहुत सी जो भाषा है, वे जो सभ्य समाज है, उसके प्रतिकूल है। और दूसरा ये कि मानसिकता, जो इसमें जगह जगह Sharan Kumar Limbale जी अपनी मानसिकता का ज़िक्र करते हैं कि किस प्रकार वे अपनी माँ से नफरत किया करते थे, उनके लिए बुरा सोचा करते थे, लेकिन जैसे जैसे वे पढ़ पढ़ते गए, आगे बढ़ते गए, वैसे वैसे उनकी सोच और समझ और मानसिकता बदलती चली गई अपनी ही माँ को लेकर। उन्हें समझ में आने लगा कि उनकी माँ व्यभिचारिणी नहीं है, बल्कि सामाजिक व्यवस्था के हाथों मजबूरी में की गई उनकी चीज़ें हैं। अपने जो परिवार है उसका भरण पोषण करने के लिए उन्होंने जो उचित समझा, सो उन्होंने किया। उसी तरीके से किस प्रकार Sharan Kumar Limbale जी का खुद का वजूद खंडित है, उनके वजूद का ही बलात्कार किया गया है समाज द्वारा, इस चीज़ को वो सामने रखते हैं और उसके लिए जो भी भाषा जिस परिवेश में वे रहे और उसी की भाषा को उन्होंने इसमें बाकायदा लिखा है। रिश्ते काफ़ी उलझे हुए हैं Akkarmashi के। पहली बार पढ़ने में समझ में नहीं आए थे, मुझे भी। इसलिए मैंने आधी पुस्तक पढ़ने के बाद उसको री रीड किया और तब वो रिश्ते मुझे ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आए। तो इसीलिए मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा एक सिनॉप्सिस है जो मैं आपसे शेयर कर लूँ, जिससे कि पुस्तक पढ़ते वक्त और बतौर श्रोता या आप लोग जब सुनेंगे तो आपको भी वो रिश्ते समझ में आए, क्योंकि उनको समझे बगैर Akkarmashi को समझना नामुमकिन है। तो सिनॉप्सिस ये होता है कि इनकी माँ, इनकी नानी की इकलौती बेटी हैं। वे कोई बेटा ना जन सकी, इसीलिए इनके नाना ने उनको घर में प्रताड़ित किया, जिससे डरकर घबराकर उनकी नानी घर छोड़कर चली आती हैं इनकी माँ के साथ। और आकर एक मुसलमान से रिश्ता जोड़ लेती हैं, उनके साथ रहने लगती हैं। और इसी दौरान उनकी माँ के भी जीवन में जो है शरण कुमार जो शादी होती है, उसके बाद इनकी माँ को भी जो है उनके पति छोड़ देते हैं। उसके बाद नानी के घर आकर इनकी माँ किस किस तरीके से भरण पोषण के लिए अपने शरीर को इस्तेमाल में लाती हैं और किस प्रकार इनका सारा वजूद खंडित होता चला जाता है। तो ये एक छोटा सा सिनॉप्सिस था। आप उलझे नहीं रिश्तों को लेकर, इसीलिए मैंने पहले ही आपको बता दिया। तो चलिए अब Akkarmashi का पाठन शुरू करते हैं। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, Shalini बोल रही हूँ। जय भीम, फूल जौहार। शुरुआत में ही ये तस्वीर है जिसमें पूरा दिखाया गया है कि वजूद किस तरह खंडित है एक बच्चे का, बिखरा हुआ। उस दिन स्कूल के अधिकांश बच्चे वन भोजन की तैयारी से स्कूल आए थे, पर दलित बस्ती के हम कुछ बच्चे कंधे पर स्कूली थैला लटकाए स्कूल गए थे। वहाँ जाने पर गुरुजी ने कहा, जाओ रोटियाँ बाँध कर ले आओ, वन भोजन जाना है। छुट्टी की खुशी में हम बैलों की तरह दौड़ते भागते हुए घर की ओर लपके, जिसे हम पिकनिक कह सकते हैं। चटनी रोटी बांधकर हम भी उन बच्चों में शामिल हुए जो शिक्षक के निर्देशानुसार कतार में खड़े हो रहे थे। उसी समय जनामाए हाथ में छड़ी लेकर वहीं वहाँ आई। संगू को कतार से बाहर निकालते हुए पीटने लगी। संगू रोने लगा। वह हमारे साथ वन भोजन के लिए जाना चाह रहा था, पर जनामाए उसे कतार से बाहर खींचने में लगी थी। जनामाए किसी की सुन नहीं रही थी। उसे पीटते हुए वह कह रही थी, संज्ञा चुपचाप मेरे साथ चल, नहीं तो लातों का प्रसाद दूँगी। तेरा बाप भूखा है, मजूरी को गया है, उसे रोटी पहुंचानी है। तू अगर नहीं जाएगा तो दिन भर भूखा ही रहेगा और जानता है आगे क्या होगा। रात में वापसी पर वह सारा गुस्सा तुझ पर निकालेगा, तेरी बोटियाँ काटेगा, इसीलिए कह रही हूँ चुपचाप चल। तो जो संज्ञा था वे इनका मित्र था जिसकी माँ उसे ले जा रही थी, जिसका नाम जनामाय है। पहली कक्षा से लेकर सातवीं कक्षा तक के शिक्षक लड़के लड़कियों इन सबको एक साथ चलते देखकर अजीब लग रहा था। उपलियाँ चुनने आई औरतें बड़े अचंभे से हम सबको देख रही थी। मैं बड़े उत्साह से चल रहा था। मौल्या नाम का मेरा एक पुराना दोस्त पशुओं की देखभाल कर रहा था। उस समय हम सबको चलते देख उसकी छटपटाहट को मैं आज अनुभव कर रहा हूँ। मतलब सब लोग बच्चे जा रहे हैं पिकनिक मनाने के लिए और कुछ बच्चे हैं जिन्हें जबरन स्कूल छुड़वा दिया जाता है, लेकिन उनके अंदर एक कसक बनी रहती है दूसरे बच्चों के साथ घुलने मिलने की। उसका यहाँ पर बहुत खूबसूरती से जिक्र है।
मौर्य मेरी ही तरह रोज स्कूल आता था, परंतु उसके पिता ने उसे स्कूल से निकाल दिया और पशुओं की देखभाल पर लगा दिया, अर्थात नौकरी पर लगा दिया। इतनी छोटी उम्र में ही मौलिया नौकरी कर रहा था। रोज दो बार भोजन तथा प्रतिवर्ष सौ रुपए उसका वेतन था। उस वर्ष मौलिया की माँ के पास पहनने के लिए धोती भी नहीं थी। घर में हमेशा भूखा सोना पड़ता था। उसकी इस नौकरी से उसके पेट का बोझ घर वालों पर से हट गया था। उसके पेट की चिंता मिट गई थी और फिर सालाना सौ रुपए मिलने वाले थे। उन पैसों से परिवार वालों के लिए कपड़े खरीदे जाने वाले थे। इस तरह मौर्य परिवार का आधार बन गया था। तो कोई मजबूरी शौक से अपने बच्चों को मजदूरी पर नहीं लगाता, लेकिन हालात और दरिद्रता इतनी ज़्यादा होती है कि जो उनके माता पिता हैं वो मजबूर हो जाते हैं अपने बच्चों को या अपने बच्चों से मजदूरी कराने के लिए। इसके लिए स्कूल तो उन्हें छुड़ाना ही पड़ता है। हम सब लड़के कतार में चल रहे थे और मौलिया भैंस पर बैठा गाना गा रहा था। एक स्थान पर हमें रुकने के लिए कहा गया। बड़े लड़के पेड़ों पर चढ़ने लगे, दौड़ धूप शुरू हुई, लड़कियाँ कीकली खेलने लगी, शिक्षक ताश खेलने में जुट गए। मज़ा ही मज़ा था, मैं छोटा था, दूर बैठा सब कुछ देख रहा था। बनियों तथा ब्राह्मणों के लड़के कबड्डी खेल रहे थे। हम अछूत बच्चे उनसे अलग थलग ही बैठे थे। मलैया, मारत्या, उमैया, परश्या, चंदैया आदि छूना पानी का खेल शुरू कर चुके थे। दलितों का खेल अलग, सवर्णों का खेल अलग, दो दो खेल दो दो आंधियों की तरह। थोड़ी देर बाद खाना शुरू हुआ। बनिए ब्राह्मण, मारवाड़ी मुसलमान, सुनार ठाकुर जाट आदि जाट आदि जमात के सौ लड़के, शिक्षक और लड़कियाँ बरगद के विशाल पेड़ के नीचे खाने के लिए बैठ गए गोलाकार में और हम अछूत बच्चे एक अलग पेड़ के नीचे। तो ओम प्रकाश वाल्मीकि जी के जूठन में, के पहले खंड में भी, पहले ही पन्ने पर या दूसरे तीसरे पन्ने पर इस चीज़ का ज़िक्र था कि मुसलमान लोग भी जो है वो आ, वैसा ही व्यवहार करते थे दलित बच्चों के साथ जैसा के सवर्ण करते थे। तो यहाँ पर भी मुसलमान लोग सवर्णों के साथ बैठकर भोजन कर रहे हैं, लेकिन दलित बच्चे अलग थलग बैठे हैं। श्लोक के साथ उन्होंने खाना शुरू किया। हम उस श्लोक का अर्थ भी नहीं जान पाए। मारुति के पास रोटी बांधने के लिए कपड़ा नहीं था, इस कारण मेरे ही कपड़े में उसकी रोटी बंधी हुई थी। ऊंगया सूखी मछली ले आया था। मलैया की रोटी पर केवल चटनी थी। हम सबने रोटियाँ निकाली। लड़के लड़कियाँ शिक्षकों को रोटी सब्ज़ी दे रहे थे। उनके पास तली हुई अच्छी चीज़ें थीं। हमारा पेट में, हमारा पेड़ भी छितराया हुआ था, हमारी ही तरह।
हवा का झोंका आता कि धूप लगती, गर्म हवा का एहसास होता। छितराई गाँव अच्छाओं में हम बैठे थे। उम्बैया ने मुझे सूखी मछली की सब्जी दी, मैंने अपनी सब्जी उसे दी। इच्छा हुई कि अपनी रोटी सब्जी शिक्षकों को दे आऊँ, पर क्या मेरी रोटी शिक्षक खाएँगे? गाँव के अन्य बच्चों की रोटियाँ ताजा थीं, मसालेदार सब्जियाँ थीं, फिर तली हुई अन्य चीजें भी थीं। उनकी माताओं ने बड़े प्यार से उन्हें चीजें बनाकर दी थी। दलितों के पास अलबत्ता बासी रोटियों के टुकड़े थे, वे भी इतने कि हमारे लिए ही पर्याप्त न हों। पेट तो शमशान भूमि की तरह है, कितने भी मुर्दे जलाते रहो उसे और मुर्दे चाहिए। माँ चिढ़कर कहती कहती, तेरा पेट है कि कुआँ, टोकरे क्यों नहीं बाँध लेता मुँह पर? तो देखिए, माँ जो होती हैं अपने बच्चों को भोजन परोसने के लिए लालायित रहती हैं। बच्चे नहीं खाते हैं तो मनुहार करके उनको मनाती हैं खाने के लिए कि तुम्हारे पसंद का भोजन बना है, खा लो, एक निवाला खा लो, दो खा लो। लेकिन यहाँ पर दरिद्रता का ये आलम है कि उनकी माँ मजबूर है ये कहने के लिए कि अपना मुँह जो है वो बाँध लो ताकि खाना ना पड़े। तो एक माँ ऐसी भी मजबूर माँ। अध पेट ही उठ, उठ जाता था मैं ये सब सुनते सुनते। खाने वाला मैं अकेला थोड़े ही था, अकेला मैं ही पेट भर खा लेता था तो बाकी क्या खाएँगे। पर आज तो घर पर जो भी था मैं बाँध कर ले आया था। गाँव की लड़कियों ने हमें भी सब्जी रोटी दी, पर ऊपर से यह सोचकर कि हमारी रोटियाँ तथा मिर्च को उन्होंने देखा होगा, मुझे अपनी स्थिति पर शर्म भी आई। मैं चुपचाप खाने लगा। गाँव के बच्चे तथा शिक्षक खा रहे थे, उनके निकट ही लड़कियाँ बैठी हुई थी, उनमें गपशप चल रही थी। हम अछूत एकदम खामोश थे। सामने मरी मछली के टुकड़े थे। बहुत सहज और मुक्त होकर रहने वाली ये लड़कियों के होंठ में मैं मन ही मन चबा रहा था। खाना खत्म हुआ, सवर्णों की रोटियाँ और सब्जियाँ बच गई थी। शिक्षकों ने बची हुई सारी जूठन इकट्ठी करके हमें देने के लिए कहा। मैं, मारुति, उम्बिया व परश्या बचे खुचे अन्न की उस जूठन को लेकर अपने स्थान पर आने लगे। लड़के लड़कियाँ मजा लेते हुए आगे निकल गए, पर हम सबके प्राण तो उस जूठन में ही अटक गए थे। मारुति उस जूठन को लेकर आगे बढ़ने लगा और हम चीलों की तरह उसके पीछे पीछे चलने लगे। मैंने पहले भी जूठन आत्मकथा में जिक्र किया था कि जूठन भी उन्हें छप्पन भोग जैसा लगने लगता है। जरूरतों को इतना घटा दिया गया है सामाजिक व्यवस्था ने दलितों की।
हम सब निंगप्पा के खेत में रुक गए। जूठन बंधा कागज़ खोलकर हमने उत्सुकता से देखा, उसमें गेहूँ की नमकीन रोटियाँ, पराठों, लड्डुओं, गुजिया, चपातियों आदि के छोटे बड़े टुकड़े थे। बेहतरीन गंध आ रही थी। हम सब अब गोलाकार में बैठ गए और उस जूठन पर टूट पड़े। कई दिनों बाद ऐसी चीज़ें मिली थी। सभी भूखे थे। भिखारी की झोली की तरह हमारे पेट की स्थिति हो गई थी। मतलब थोड़ा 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 बचा हुआ ढेर सारे जूठन के टुकड़े, जैसे भिखारी होता है अपने झोले में, जो भी उसको देता है वो एक साथ डालता चला जाता है, चाहे वो आटा हो दाल हो, चीनी हो, नमक हो, कुछ भी। उसी प्रकार भिखारी के पेट से अपने भूखे पेट की तुलना करी है। तो ये जो है आपको सवर्ण साहित्य में या संभ्रांत साहित्य में कहीं नहीं मिलेगा इस प्रकार की उपमाएँ। घर आने के बाद मैंने माँ को यह सब कहा। माँ भूख पीड़ितों की तरह कहने लगी, घर के लोगों की लोस में से थोड़ा सा लिया था तो क्या बिगड़ता? बचा हुआ अन्न अमृत होता है। तो यहाँ जूठन जो है वो अमृत समान इनके लिए है। यह सुनकर मैं अस्वस्थ हो गया। दूसरे दिन स्कूल पहुँचा तो शिक्षक कहने लगे, वन भोजन पर निबंध लिखो। सातवीं कक्षा के छात्र लिख रहे थे, मैं तीसरी में था। हमें भी निबंध लिखने के लिए कहा गया। सातवीं तथा तीसरी कक्षा के शिक्षक तमाकू खाते थे। दोनों कक्षाएँ एक ही कमरे में चल रही थी। अधिकांश लड़के तेज़ी से लिखने लगे। मैं चिंतित था। शिक्षक मुझ पर चिढ़े हुए थे। आगे गाली है, क्षमा कीजिएगा। लिख भूसड़ी के, गाय का गोश्त खाता है और लिखने नहीं आता क्या? माफ़ कीजिएगा, ऐसे अनेक शब्द इसमें हैं। मैंने सलेट पेंसिल निकाली। सलेट पर थूक लगा दिया, फिर पोंछता रहा। पोंछ पोंछ कर कमीज का एक हिस्सा काला हो चुका था। क्या लिखूं समझ में नहीं आ रहा था। वन भोजन का वह दृश्य आँखों के सामने आया। वे कतारें अलग अलग बैठने की योजना, हमारा स्पर्श ना हो इस भय से परोसने वाली वह लड़कियाँ, वह छितराया हुआ पेड़ कागज़ में बांधकर दी गई जूठन, माँ तथा शिक्षक द्वारा पूछा गया सवाल। किस प्रकार की ये अजीब स्थिति में डाल दिया शिक्षक ने लिम्बाले जी को। कहाँ से शुरू करूँ ये निबंध? क्या ऐसी दुखद स्थिति का सामना कभी हमने किया होगा? स्कूल कभी विठोबा अथवा कभी महादेव के मंदिर में लगा करता था। मंदिर के भीतर ब्राह्मणों तथा वैश्यों के लड़के बैठते थे। पहली कतार में एक लड़के पहली कतार में एक और लड़के, दूसरी और लड़कियाँ। उनके पीछे चमारों के लड़के और सबसे पीछे महार लोगों के दरवाजे के निकट। मातंग जाति का अर्जू हमारे साथ नहीं बैठता था, वह महार जात का था। इसलिए प्रति शनिवार पूरे स्कूल को जमीन को गोबर से लीपने का काम हमें दिया जाता था। गोबर इकट्ठा करके पूरा स्कूल लीपने के बाद शिक्षक मेरी सराहना करते। घर पर मैं किसी भी प्रकार का काम नहीं करता था, पर स्कूल का यह काम मुझे चुपचाप करना पड़ता था। तो जूठन में भी इस प्रकार का जिक्र था कि ओम प्रकाश वाल्मीकि जी से कभी कोई काम नहीं करवाया जाता था। इनफैक्ट उनके फादर उन्हें प्यार से मुंशी जी कहते थे और उनकी ख्वाहिश भी उनके पिता की यही थी कि वे पढ़ लिख कर आगे बढ़े। और यही जिक्र लिम्बाले जी का भी यहाँ पर है कि उनसे कोई काम नहीं करवाया जाता था, लेकिन दोनों से ही स्कूल परिसर में साफ सफाई का काम करवाया जाता था। अब ये अलग बात है कि जूठन में ओम प्रकाश वाल्मीकि जी ने जिक्र किया है कि उनके पिताजी ने जब उन्हें इस हालत में देखा तो वे बिफर पड़े मास्टर जी के ऊपर। लेकिन यहाँ पर Sharan Kumar Limbale जी पिता विहीन हैं, उन्हें यह तक नहीं पता कि उनके पिता कौन हैं। तो इसलिए यहाँ पर स्थितियां बिल्कुल विपरीत हैं। एक दिन यह काम करते करते मैं मंदिर के गर्भगृह में चला गया। गर्भगृह में पहुंचने पर मुझे बेहद खुशी हुई। मुझे कोई देख लेगा इस डर से मैं परेशान भी हो गया। सावन के महीने में स्कूल दूसरे स्थान पर लगता था। कभी गंगूबाई के प्रशस्त मकान में तो कभी गांव के मारवाड़ी के मकान में, कभी हनुमान मंदिर की देहली पर तो कभी लगीन शाह के दरगाह में, तो कभी भूताल सिद्धि के विशाल मंदिर में। मुझे याद आ रहा है परशिया ने भूताल सिद्धि की मूर्ति पर पेशाब कर दिया था। परशिया बहुत चालू लड़का था। मैं सोचता कि परशिया पर जरूर भगवान का कोप हो जाएगा, उसका पुरुषत्व खत्म हो जाएगा। बेवकूफ ने बेकार में ही मूर्ति पर पेशाब किया। मैं घबरा गया, तौबा तौबा करता रहा। धर्म से मैं हिंदू हूं, मैं भी मनुष्य। गांव के अन्य लड़के भगवान की मूर्ति के निकट जा सकते थे, पर हम नहीं जा सकते थे। तो व्यवस्था पर प्रश्न खड़े करते हैं कि हर तरीके से अपने आप को हिंदू मानते हैं वे, लेकिन फिर भी हमारी जो जगह है वे मंदिर के बाहर सीढ़ियों पर है। कक्षा में पढ़ाया जाता है कि ईश्वर, बच्चे ईश्वर द्वारा निर्मित फूल हैं, तो क्या हम भगवान द्वारा निर्मित फूल नहीं हैं? वास्तव में हम लोग गांव के बाहर फेंके गए कूड़े कचरे की तरह थे। एक ही स्कूल में अनेक जाति की इकाइयां थी। हमारी बस्ती का संबंध गांव से नहीं था, मानो गांव का विभाजन कर हमें गांव से तोड़ा गया हो। बचपन से मैं पराये की तरह ही रहा। उम्र के साथ ये परायापन बढ़ता ही गया। मेरा बचपन मुझे आज भी भयावह लगता है।
सावन माह के कारण स्कूल तेली की कोठी में लगता था। मैं पहली बार उस कोठी में गया था। लड़कों में जाकर बैठ गया। उस कोठी के मालिक के लड़के महाध्या ने मुझे कहीं से देख लिया। वह भागता हुआ आया, मेरी सलेट तथा पुस्तकें छीन ली और पूरी शक्ति से वह मुझे पीटने लगा। आँखों के सामने तारे चमकने लगे। सारे बच्चे मेरी ओर देख रहे थे। शिक्षक आए, उन्होंने उन सबसे दूर दरवाजे के पास बैठने के उन्होंने उन सबसे दूर दरवाजे के पास बैठने के लिए मुझे से कहा। मैं उस स्थान पर अकेला बैठ गया, भीतर ही भीतर घुटते हुए ध्रुव तारे की तरह स्थिर। जब स्कूल मारवाड़ी की कोठी में लगता तो मैं बैठक के नीचे बैठता, लड़के लड़कियाँ ऊपर बैठते, शिक्षक और ऊँची जगह पर बैठकर सवर्णों के लड़कों को गणित समझाते, हम नीचे जूतों की तरफ़ बैठे रहते, सभी और चप्पल और जूते। रत्ना नामक लड़की की चप्पल बड़ी खूबसूरत लगती। शिक्षक की चप्पलों को मैं छूता तक नहीं था, सोचता चप्पलों को छूत लग जाएगी। गुरुजी की चप्पल मुझे राम की पादुकाओं की तरह लगती। तो यहाँ पर एक खास ज़िक्र मैं करना भूल गई पहले भी, जब वे कहते हैं कि आगे चमारों के लड़कों के पीछे महारों के लड़के बैठते हैं तो यहाँ पर भी अछूत हैं सब, लेकिन फिर भी छुआछात बढ़ता जाता है। अजीब विडंबना है इस वर्ण व्यवस्था की, सामाजिक व्यवस्था की। मुख्य गाँव क्या होता है बचपन में मुझे मालूम ही नहीं था। महारों की बस्ती में ही खेलता था, वहीं बड़ा हो रहा था। कचरे का ढेर, कुत्ते, सुअर तथा झोपड़ी, यही संगी साथी थे। जगन्नाथ पाटिल के घर के घूरे पर दिन भर खेला करता। तो मतलब ये सुनकर ही कितना ताज्जुब होता है कि गाँव भी इन्हें नहीं मालूम था कि गाँव क्या है और वे कैसा होता है। महारों की बस्ती में ये रहते थे और इनका जो जनजीवन था वो दूसरों से बिल्कुल भिन्न था। पहली बार जब मैंने स्कूल देखा था वह दिन आज भी मुझे याद है। छोटे छोटे बच्चों से भरा हुआ कमरा, मैंने पहली बार कुर्सी देखी, ब्लैक बोर्ड देखा, गुरुजी को देखा, छड़ी देखी। मुझे गुरुजी की छड़ी के प्रति अद्भुत उत्सुकता थी। सही अर्थों में मेरी पढ़ाई तीसरी से शुरू हुई। दो साल तक तो शिक्षकों ने मुझे कागज़ पर ही उत्तीर्ण किया था। मुझे इसका कुछ भी पता नहीं था। शिक्षक बुलाने आते तो मैं भाग जाता, छिपकर बैठता। आज लगता था कि हम लोग, मैं, परश्य और उम्बैया काफ़ी चालू थे। शिक्षक को देखते ही हमें शरारत सूझती। शिक्षक शिक्षक तू कितना, बच्चे भागे पकड़ लवड़ा। चिल्लाते हुए हम तीनों दौड़ने लगे। हम उम्र लड़कों के साथ मैं पहले दिन स्कूल गया। मलैया, मारत्या तथा निल्या जहाँ बैठते वहीं पर मैं भी बैठ जाता। क्षमा प्रार्थी हूँ क्योंकि अभी मराठी प्रोनाउंसिएशन मेरी ज़ुबान पर नहीं बैठा है, तो मुझे आ, आ, कुछ खास शब्दों को और नामों को पढ़ने में थोड़ा सा मैं अटक रही हूँ।
उस दिन मुझे ज़ोर से पेशाब लगी थी, पर शिक्षक से पूछूँ कैसे? शिक्षक मुझसे काफ़ी दूर थे, उन्हें पास बुलाने की हिम्मत भी नहीं थी। पेशाब के लिए जाना हो तो अपनी छोटी उंगली अलग से दिखानी पड़ती है, ये मुझे उन दिनों मालूम नहीं था। तो इन सब चीज़ों के लिए भी एजुकेट किया जाता था। तुलसी राम जी ने भी मुर्दैया में इस चीज़ का ज़िक्र किया है। मेरी गोदावरी वहीं पर प्रकट हो गई। पेशाब निक्कर से बाहर निकलने लगी। बच्चे चिल्ला उठे, मैं घबरा गया। शिक्षक ने मुझे कक्षा से बाहर निकाल दिया। गीले निक्कर से मैं घर आया। बाद में दो दिन तक मैं स्कूल नहीं गया। निक्कर का मतलब आज के अंडरवियर, बहुत हल्के दर्जे के सूती कपड़े से बने। सातवीं कक्षा तक ऐसे ही कपड़े के निक्कर पहनता था, वह भी फटे हुए। माँ ने पीछे से पैबंद लगा दिए थे, वह भी फटकर अब उपस्थ दिखाई देता तो मैं कमर पर तौलिया लपेट लेता। कितनी दरिद्रता का आलम है। पेशाब की छुट्टी हुई कि बच्चे छेड़ते, कंकड़ मारते, महार महार कहकर चिल्लाते, मैं बेहद परेशान हो जाता। एक दिन गाँव के बच्चों ने मुझे बिना मतलब के घेर लिया। मेरा साथी निलिया भाग खड़ा हुआ, बच्चे आवारा बैल की तरह धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे। मैं बेहद परेशान हो गया। लगा कि आकाश ही शरीर पर गिर रहा है। राम जलकोटे नामक एक सवर्ण लड़के ने मुझे ज़ोर से थप्पड़ लगा दिया। मैं रोने लगा। वे सब भाग गए। बाद के दिनों में जब भी कभी राम को देखता तो थर थरा थर थराने लगता। पंद्रह अगस्त तथा छब्बीस जनवरी को प्रभात फेरी निकलती। सभी बच्चे स्कूली वर्दी में आते। मैं अलबत्ता निक्कर में शर्ट शर्ट खोस लेता। प्रभात फेरी केवल गाँव में ही घूमती थी। मुझे लगता वे सब मेरी बस्ती में ही, में भी आए। मेरी बस्ती के लड़के मुझे इस प्रभात फेरी में देख लें, ऐसी इच्छा होती। शिक्षक हमें कतारों में ले जाते। कतार में चलते तथा नारे लगाते हुए देखकर मेरी नानी उल्लसित हो उठती, उनका हृदय भराता। उन्हें अपना जीवन सार्थक लगता। मेरी नानी का नाम था संता माए। उन्होंने ही मुझे पाला पोसा था। पाला पोसा है। मेरी नानी सड़क पर झाड़ू लगाने का काम करती। पंद्रह अगस्त या छब्बीस जनवरी को झाड़ू लगाते हुए मुझे वह दिखती। उन्हें देखकर मुझे होश आता और मैं ज़ोर से नारे लगाता। मुझे देखकर मैं हंसती। बहुत उत्साह से झाड़ू लगाती। घर लौटने पर वह मुझे वात्सल्य से चूमती। उनके मुँह से दुर्गंध आती। मिस्सी लगाने के कारण उनके दांत काले दिखते। तो ना तो ब्रश करने के लिए टूथपेस्ट है और ना ही दूसरी चीज़ है। ऊपर से आगे ज़िक्र है कि उनकी नानी जो है वो तंबाकू बहुत ज़्यादा खाती थी तो तंबाकू की दुर्गंध उनके मुँह से बहुत ज़्यादा आती थी। इस चीज़ का ज़िक्र वे आगे करेंगे।
स्कूल छूटने पर हम लोग नदी के किनारे खाना खाने जाते, रेत में बैठकर खाते, नदी में तैरते। नदी के ऊपरी घाट पर सवर्ण पानी बहता, उनकी औरतें कपड़े धोती, नदी के निचले घाट पर धनगर व कुनबी पानी भरते, नहाते, कपड़े धोते, अपने जानवरों को नहलाते, उनके और निचले घाट पर हम लोगों को पानी लेना पड़ता था, नहाना तथा कपड़े धोने पड़ते। ऊपर के दोनों हिस्सों का गंदा पानी हमारे हिस्से में आता। हम उसके घाट, हम उनके घाट पर जा नहीं सकते थे। तो ये सब कुछ इंटेंशनली किया जाता था कि हमेशा गंदगी में ही रखा जाए। एक दिन मैं नदी के बीच पानी में खड़े होकर पानी पी रहा था। किसी माँ ने अपने छोटे बच्चे का मैले से भरा कपड़ा शायद धोया था। उसी मैले का सैलाब मेरे नज़दीक आ रहा था। उबकाइयाँ आई, पर कहूँ किससे? और फिर जल से अधिक पवित्र कौन सी वस्तु है? सवर्णों के घाट से आए गंदे पानी को हम लोग पचा रहे थे। तो यहाँ पर मनुष्य होने का भी दर्जा दलित समाज को कभी नहीं दिया गया। हमेशा जो है वो सबसे निम्नतर स्थिति में उन्हें रखा गया। ऊपर से बहता हुआ मैला भी बहता हुआ आ रहा है, लेकिन दलित जो है उसी को पीने के लिए, उसी पानी को पीने के लिए मजबूर है। तो आज का ये एपिसोड हम यहीं समाप्त करते हैं। अगले एपिसोड में आपसे जल्द भेंट करूँगी। तब तक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और ये भी बताना ना भूलें कि आपको Akkarmashi कैसी लग रही है। लेखक की भूमिका हमने बहुत सारी चीज़ों का ज़िक्र किया है Akkarmashi को लेकर और मुझे लगता है कि बतौर श्रोता आप लोग भी मानसिक रूप से तैयार हैं इस Akkarmashi को सुनने के लिए। इसलिए कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स लिखना हमें ना भूलें। चलिए, तब तक अगले एपिसोड में फिर भेंट होगी। धन्यवाद।